तो वेलकम बैग आइस टू एसेंट गेट अकैडमी तो डियर टूड़े वी अर गूई को स्टार्ट डा डिजाइन अव जॉइंट अब हम डिजाइन अव जॉइंट पढ़ेंगे वीरिंग थक की स्टेडी हम अलरेडी कर चुके हैं नाव इस टाइम फॉर डिजाइन अव ज कॉपलिंग्स बेसिकली इनमें क्या अंतर है तो माई डियर जहां तक बात जॉइंट की है जॉइंट आर फेमस फॉर लोड ट्रांसमिशन जॉइंट जो है वो लोड ट्रांसमिशन के लिए फेमस है और जहां तक बात कॉपलिंग्स की है वो power transmission के लिए famous है joints are famous for load transmission and couplings are famous for power transmission and my dear, joints होते हैं basically दो तरीके के होते है पहले होते हैं temporary joints और दूसरे होते हैं permanent joints temporary joints के अगर हम बात करें इसमें कौन-कौन सी चीज़े आती है इसमें आते हैं जो मतलब temporary मतलब जो मतलब जैसे मैं बोल्टिट जॉइंट है एक बर nut और बोल्ट लगा फिर nut हटा लिया, बोल्ट फिर गयों लगा दिया तो temporary हो गया quarter joint is temporary, knuckle joint is temporary, key joint is temporary, welded is permanent, reverted is permanent, yes तो temporary joints के example हैं बहुत सारे key joints, quarter joint, knuckle joint okay इसी तरीके से bolted joints etc इसी तरह permanent के भी बहुत सारे examples हैं जैसे welded joints bolted joints, sorry bolted नहीं, reverted bolted नहीं, reverted reverted joints और कौन से हो सकते हैं, welded हो गए, reverted हो गए, और कौन कौन से हो सकते हैं braced joints soldered etc so यह temporary और PERMANENT joint का एक classification सा है तो temporary और PERMANENT joints के जो classification हैं आप प्रस्ट नहीं इसे कौन कौन से पढ़ने हैं कौन कौन से इन में से हमारे syllabus का इसस्सा है so यहां पर हमारे syllabus काहिसा सिरफ bolted joints हैं और यहां पर हमारे syllabus काहिसा है, welded joint और reverted joints और हमारे syllabus में नहीं है पर फिर भी miscellaneous में मैं आपको की quarter का थोड़ा सा introduction जरूर दूँगा कभी इंटर्व में पूछ लिया जाता है और बस यही सब हमें देखने हैं तो मैं start करूँगा reverted joint से because सबसे ज्यादा question यहीं से आते हैं तो start यहीं से करेंगे फिर second पर हम पढ़ेंगे bolted joint reverted और bolted के question लगवग एक जैसे होते हैं third preference over will be going to welded joint क्योंकि इससे सबसे कम आता है आज तक के सिरफ दो ही question आए है तो सबसे पहले reverted फिर bolted और फिर welded तो start करते हैं reverted joint से चलिए बढ़ते हैं so my dear the very first type of joint we are going to study is design of reverted joints अगर हम design of reverted joints की बात करें सबसे पहले हमें देखना होगा रिवर्ट होता क्या है रिवर्ट इस लाइक दिस लाइक दिस अब इसमें इस चीज़ को बोलते है रिवर्ट हैड इस चीज़ को बोलते हैं और यहां पर जो रिवर्ट हैड इस चीज़ को बोलते हैं टेल और यहां पर जो रिवर्ट हैड हैड शेंक को टेल की अगर मैं बात कर रहा हूं तो यह जो शेंक है इसका डायामेटर ही basically रिवर्ट डायामेटर डी आर कहलाता है तो डी आर इस रिवर्ट डायामेटर और इसके बाद अगर मैं आपको यह दिखाओ कि रिवर्ट डायामेटर बनते कैसे हैं सो माइडियर सबसे पहले यह रही आपके पास एक प्लेट यह रही दूसरी प्लेट और अब इन दोनों प्लेट को ऐसे रखने के बाद किया जाता है एक होल यह इन दोनों के बीच में कर दिया गया होल अब इस होल के बीच में यह जो होल है इसका डायामेटर होगा डी एच इस बैसिकली डी एच होल डायामेटर अब आपको कुछ नहीं करना आपको यहाँ पे रिवर्ट को पुट कर देगा अब माइडियर क्या करेंगे हम रिवर्ट पे लगाएंगे फोर्स और यह जो हैमरिंग होगी उसके कारण रिवर्ट का होगा कुछ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन और उसके बाद रिवर्ट ऐसे इसको पर्मानेट जोएंट बोलते हैं अब इस रिवर्ट को आप अलग करके दुबारा यूज नहीं कर सकते हैं इसलिए पर्मानेट जोएंट हैं अब माइडियर टेक के करके देखते हैं एडवांटेज इसके और लिमिटेशन क्या है चलिए देखेंगे जहां तक एडवांटेज की बात है तो सबसे पहला एडवांटेज है कि दो डिफरेंट माटीरियल की प्लेट को भी हम जोएंट कर सकते हैं क्योंकि रिवर्ट को इस बात से कोई मत इसे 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 इफ्रेंट थीक्नेस प्लेट को भी जोड सकते हैं different thickness plates can be joined with thickness से भी रिवर्ट को कोई मतलम नहीं है तीसरे डवांटेज देर इसनौ है इतिंग कोई प्लेट हीट नहीं हो रही तो दिरई इसनौ हीट अफेक्ट जोंड जो की वेल्डिंग में देखने को मिलता है समझ गए दिस सिदा third advantage और अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं भई अब्यस्वी बात है कोई thermal है नी कोई heat का effect है नी तो अब अब अगर हम बात करें limitation क्या क्या है तो limitation यह है माईडियर पहली बात तो revert को plate में डालने के लिए plate में hole करना पड़ता है तो इससे strength of plate reduce हो जाती है तो strength of plate is getting reduced अब माईडियर plate fail हो या revert, reverted joint तो fail ही कहलाएगा ना तो plate week हो गई तो भी joint week हो रहा है, revert week होता है तो भी joint week होता है, दूसरा माईडियर जैसे आपने hole किया है, revert डाला है तो leakage के भी chances कहीं न कहीं रहते हैं, तो leakage के chances भी रहते हैं, यह second limitation है अब इस leakage के chances को avoid करने के लिए इसको revert को properly pack या बंद किया जाता है, तो इसको close करने के लिए हम दो तरह के tools यूज करते हैं एक इस तरह का tool होता है, जो कि flat end है, दूसरे वाले का sharp end होता है तो इसको दो तरह के हम use करते हैं, इसको use किया जाता है full ring के अंदर और इसको use करते हैं, कॉलकिंग में, मतलब जब आप इसको close करने के लिए इस revert को पूरे तरीके से ताकि leakage नहीं हो अगर आप flat वाले end वाले tool को use कर रहे तो इस operation को full ring बोलते हैं, sharp end को इसको कॉलकिंग बोलते हैं समझ गए, तो ये थोड़ा सा revert के बारे में था, थोड़े से उसके advantages थे, थोड़े से limitation थे अब हम reverted joint वो classify करते हैं, चलिए, so let us say the classification so classification तीन तरह का है, एक समय पे तीनों तो नहीं देख पाएंगे, एक के करके देखते हैं पहला जो classification है, वो है, based on how the plates are joined, इस बात पर बेस करते हुए कि plates को कैसे जोड़ा गया है, ठीक है, तो अगर इस पर बेस अगर हम बात करेंगे कि plates को कैसे जोड़ा गया है, तो मैंने आप से का, generally दो तरह की joints होंगे, फिर एक होता है lap joint, और दूसरा होता है butt joint, अब lap joint की बात करते हैं, मैंने आप से का, कि ये देखो, ये रही दो plates, इन दो plates में किया गया DH का hole, अब बारी यहां पर रिवट डालने की है, तो मैंने का, रिवट डाल दिया, और रिवट का डामेटर कम होता है, इसलिए उसको ऐसे दिखाएंगे, ये lap joint होता है, this is kind of overlapping in plates, अब अगर मैं आप से बोलू, इसमें कितने रिवट हैं, तो बता पाएंगे, कुछ लोग बोलेंगे, सर एक, मैं करो नहीं, आप नहीं बता सकते हैं, जो तक आप इसका top view नहीं देख लो, इसके लिए top view देखना जरूरी है, जब आप इसका top view देखोगे तो दे देख रहें, आपको जो दिख रहा है, this is one row of reward, number of reward के लिए top view देखेंगे, top view कैसा दिखेगा दिखा रहा हूँ, एक plate तो ये रही, this is one plate, फिर दूसरी plate ये रही, और reward की बात करेंगे तो, एक, दो, तो यहाँ पर एक row में दो reward है, तो यहाँ पर जो number of row है, वो one है, यहाँ पर एक row है, it is a single row, पर उसमें reward कितने है? वो दो है, ठीक है? तो यह इसका top view होता है, अब यह जो lap joint है, ऐसा नहीं है, हमेशा ऐसे ही होंगे, इस तरीके से भी हो सकते हैं, like that, एक और example दिखा देता हूँ आपको, एक plate, दो plate, एक hole, दो hole, top view देखना पड़ेगा, तो यह एक plate बना देते हैं, ठीक है? फिर यह दूसरी plate बना देते हैं, और यह रही रो फ्रिवर्ट्स, ठीक है? तो यह पर कितनी रो हैं? दो रो हैं, और यह पर अगर मैं ऐसे रिवर्ट्स को बनाता तो ऐसे बनाता, तो यह पर रो कितनी है? डबल रो, जॉइंट कैसा है? लैप, और रिवर्ट्स कितने हैं हर रो में? ठी, ठी रो पर रो, अब बात है बट जॉइंट की, बट जॉइंट दो तरीके के होते हैं, बट जॉइंट ऐसे होते हैं, लैप ऐसे होते हैं, तो इनमें होल करके रिवर्ट गुसा दिया, अब यह ऐसे होते हैं, अब इनके बीच में तो आप रिवर्ट डाल नहीं दोगे, है ना? तो इसको जोडने के लिए अबने इस ट्रैप प्लेट लगानी पड़ती हैं, कैसी होती होती है, स्ट्रैप लेट दिखा रहा हूँ, स्ट्रावेश्स Tucson Co., कि आप यह ऐसे होते हैं, कैसी अबने दिखा रहा हूँ, कैसी है, कैसी होती ही, कैसा इस स्ट्रैप। यह बना दिया लगता है चलिए कोई बात नहीं बट इस लाइक दिस यह स्ट्रैप प्लेट जब एक ही स्ट्रैप प्लेट यूजो तो उसको सिंगल स्ट्रैप बोलते हैं अब यह होगा इसके अंदर होल अब इसका टोप यू भी साथ साथ देख लेते हैं भईया टोप यू ही क्लेरिटी देता है देंडूचल नहीं ह atención प्लेटी स्ट्रैप लाיכ भी स्ट्रैंग दब चल्यों प्लेटी लाग टोष्ड देंडेन टूर तğin ट्स disturbing तो यहां पर इस तरीके से रिवर्ट को ऐसे दिखाएंगे ओके तो यह सिंगल स्ट्रैप है सिंगल स्ट्रैप और दो प्लेट्स ऐसे हैं तो जॉइंट कौन सा है? बट जॉइंट इस तरीके से सिंगल स्ट्रैप बट जॉइंट और रिवर्ट हर रो में दो है अब यहाँ पर प्रस्थ नहीं होता है कि रो कितनी है? जॉइंट इसको देखके बोलते हैं सर दो रो हैं तो मैई डियर मैं आपको बदा दू यह दो रो नहीं है एक ही रो है रो हमेशा पर प्लेट काउंट होती है जैसे अगर मैं पिछले वाले केस में बताओं तो इस प्लेट के लिए एक रो है इस प्लेट के लिए बी एक रो है इस प्लेट के लिए दो रो है इस प्लेट के लिए दो रो है यहाँ पर देखो इस प्लेट के लिए एक रो है तो ये double row नहीं है ये single row ही है तो ये धोखा हो जाता है butt joint के अंदर तीक है अब अगर double strap plate की बात करो के तो double strap plate कैसा दिखेगा वो भी दिखा देता हूँ आपको मैं ये है एक plate ये है दो plate इनके top view के लिए पहले से ही काम कर लेते हैं अपन ठीक है है ये हो गई एक strap plate ये हो गई दूसरी strap plate ठीक है अब यहाँ पर होगा एक hole दूसरा hole तो obviously axis बना देता हूँ अब ये हो गई रिवर्ट रिवर्ट का diameter hole से छोटा होता है इसलिए इसे दिखाते हैं ठीक है अब अगर मैं यहाँ पर दिखा दूँ plates कटोप फ्यू कटोप फ्यू तो इसमें अगर आप देखोगे तो यह डबल स्ट्रैप है हर प्लेट में रो कितनी है सिंगल डबल भी बना सकते थे सिंगल रो है ना बट जॉइंट तो रो कितनी ही बनेगी किया दो सिंगल रो बी का एक केस डिखा दूँ मा ठीक है सबसे असान क्लासिफिकेशन है सिंगल रो हो सकते है डबल रो हो सकते है ट्रिपल रो हो सकते है एंड सो ओन हो सकते हैं सिंगल रो के एक्जामपल अगर आपको देखने है तो ये रहें सिंगल रो ये डबल रो सिंगल रो डबल रो फिर ये दोनों के दोनों सिंगल रो चलो बट जोईंट में डबल रो का केश भी दिखा देता हूं ट्रिपल का नहीं दिखा रहा है तो वेस्टे जो टाइम ऐसे तो कितनी वर्जी रो बनाते रहो तुम्हारे उपर है ठीक है इसको यही तक रखते है ओके तो टोफ्यू में यह एक प्लेट आजाएगी यह दूसरी मुझे लगता है पिसले वाले में छोटी सी मिस्टेक किया हमने और मिस्टेक यह है यह नहीं बनाना था यह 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 इसा बनना था था इसमें देखो इट शुट बी लाइक दिस ये वाली चीज नहीं होनी चाहिए थी और ये ऐसा होना चाहिए था ऐसे और इसमें स्ट्रैप प्लेट बनती है ऐसे लाइक दिस ओके साहब करेक्टिडिट अब आप समझ लेओंगे अब इसको देखते है इसमें मैंने का सिंगल स्ट्रैप है तो सिंगल स्ट्रैप को भी बनाई लेते हैं साथ सा ताकि गलती होई न अब इसके अंदर हम डबल रो बनाने चले पहली रो ये रही ठीक है और इसके अंदर एक और रो भी तो बनानी है भी तो दूसरी रो ये रही यहां भी एक रो ये रही ये दूसरी रो अभी रोस के अंदर रिवर्स डाल दो लाइक दिस एक दो तीन चार एक दो तीन चार एक दो तीन और चार ठीक है भी तो ये होगे डबल रो ऐसी ट्रीपल रो एंड सोन बना सकते हो आप ठीक है समझ गये होंगे अब तो अब तो मामला क्लियर है बहुत हब तक चलिए अब बढ़ते आगे थर्ड क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन थर्ड देट इस बेज अपॉन टाइप ओफ रिवर्टिग देरार टू टाइप्स वन इस चेंड टाइप अधर इस जिग्जाग टाइप चेंड टाइप कैसे होती और जिग्जाग टाइप कैसे देख लेते हैं जिसी एक रोफ रिवर्ट है यह दूसरी रोफ रिवर्ट है इसको बोलते हैं अब जिग्जाग टाइप देख लो यह जिग्जाग टाइप अब तक मैंने जितने डाइगराम बनाएप सब में मैंने चेंड टाइप अफ रिवर्टिंग का यूज किया है दोनों में से कोई भी हो सकता है वन इस चेंड टाइप अधर इस जिग्जाग टाइप चलिए तो यह क्लासिफिकेशन पूरा हुआ रिवर्टिट ज्वाइंट्स का अब देखते टर्मिनलोजिस चलिए बढ़ते आगे दो तरह की डिवर्टिंग बना रहा हूं एक बार फिर यह कौन सी है ओब्यस्लिट चेंड टाइप दूसरी यह कौन सी है जिग्जेग टाइप तो माइडिय टर्मिनलोजिस में क्या क्या चीज़े हम देखते हैं वो भी दिखा रहा हूं आपको सबसे पहली चीज़ होती है गेज लाइन ऐसी लाइन जो सारे डिवर्टिंप के सेंटर से पास करें ऐसी लाइन को गेज लाइन बोलते हैं तो यह वाली लाइन गेज लाइन है यह क्या है गेजे लाइन yeah okay yes this is gauge line this is gauge line अब यह जो जबीज लाइन कीज लाइन अजो घेज लाइन कें जाना कि दिज कर दाता बैक पिच झाइच इसेट इसेट न कीविए बैक पिच तरह पिच सेके न इस चाहिड या गेजमरा टैम पिच küकiran टैम टैम है अब एक ही गेज लाइन के लोंग दो रिवर्ट के सेंटर का गैप एक ही गेज लाइन के लोंग दो रिवर्ट के सेंटर का गैप के लाता है पिच फोर्थ वन इस डाइगोनल पिच तो दो diagonally opposite reverse के center का distance कहलाता है diagonal pitch दो diagonally opposite अब जैसे ये वाला पूरा distance क्या था pitch तो यह आधा कितना होगा P by 2 ये कितना है back pitch तो आप diagonal pitch का formula अगर निकालेंगे दोनों के लिए यहाँ भी ये क्या है back pitch तो अगर आप diagonal pitch का formula निकालेंगे तो दोनों के लिए अलग अलग आएगा पहले वाले के लिए आएगा P square तस PB square और दूसरे बाले के लिए आएगा P by 2 square plus Pb square ओके तो दिस इस फूर chain type दिस इस फूर zigzag type समझ गए? एक आखरी चीज़ बचे इसको बोलते है marginal pitch it is marginal pitch क्या होती है जैसे आप एक plate में जब hole करोगे तो यह जो जब आप hole करते हो plate में तो जो आखरी वाला hole होगा उसमें आप जो gap देते हो उसको बोलते है margin ओके तो इस तरीके से margin और marginal pitch define होता है क्योंकि margin होना जनुरी है margin नहीं होगा अगर hole यह plate पही आ गया और अभी भी failure की जान्द जादा होगा यहां से fail होना असान है तो इसलिए हमेशा एक marginal pitch को proper रखते 2.5 से 3 times of diameter marginal pitch is kept to be 2.5 to 3 times of diameter of hole तो यह थी terminology of reverted joint ठीक है अब बात है हमें design करना है जब अब बात design की कर रहे है तो design दो तरह की loading के लिए करना है एक तो ऐसी loading जो जिसका center एक ऐसी loading जिसका center centroid of reverse से पास कर रहा हूँ means if if line of action of force is passing through the CG और centroid of reverse दूसरी loading होती है इसको बोलते है eccentric loading if line of action of force is eccentric to CG or centroid of reverse this is the case I wanted to discuss तो दो केसी देखने पहले देखेंगे यह वाला फोर यह वाला केस फिर दूसरा देखेंगे centric loading gate के लिए ज्यादा कौन सा important है obviously centric loading मतब अब यह मान के तो इसेंट्रिक लोडिंग रिवर्टिड में भी होगी बोल्टिड में भी होगी तो हम eccentric loading के एक केस को रिवर्टिड में पढ़ेंगे और बाकी दो केसी को बोल्टिड में पढ़ेंगे ठीक है तो चलिए देखते हैं अब तक तो हम जो introductory part देख रहे थे अब हम देखेंगे पहले ये वरा design और फिर ये वरा design चलिए बढ़ते आगे